हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे BPSC 67 GS first paper की। सॉल्यूशन देखेंगे। डीआई का हम पहले ही दे चुके हैं, आप लोग देख लिए होंगे और नहीं देखें तो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। ये जीएस फर्स्ट पेपर इतिहास वाला पोर्शन पूरा है और इसमें करंट का इशू, करंट वाला जो प्रश्न था वो सब हमने इसमें शामिल नहीं किया है, ठीक है। तो इसका सॉल्यूशन देने का एक फ़ायदा ये है कि जो 68 का मेंस होने वाला मई महीना में, हो सकता है कि यहाँ से कुछ ना कुछ आपको कंटेंट मिल जाए और एक मोटा मोटा आंकड़ा लग जाए कि इस तरीके से प्रश्न लिखा जाता है, प्रश्न को कैसे समझा जाए, ठीक है, उसको कैसे लिखा जाए और कैसे एक सीक्वेंस में लिखा जाए, ठीक है, ये आपको बेनिफिट मिल जाएगा इससे। दूसरी चीज़ है, 68 का मेंस की क्लास स्टार्ट हो चुकी है, आप लोग उससे जुड़ सकते हैं, इच्छा है जिसकी, ठीक है। और फीस उस बहुत ज़्यादा नहीं रखे हैं, मात्र चार हज़ार रुपया है, ठीक है। और इसमें हम जीएस का फर्स्ट पेपर, सेकंड पेपर, साथ में एस्से, ये पूरा का पूरा कंटेंट देंगे, हैंड रिटन फॉर्मेट में रहेगा, क्लास होगी ऑनलाइन, डाउट डिस्कशन चलेगा। इसके साथ साथ जो प्रैक्टिस होगी, आंसर राइटिंग प्रैक्टिस होगी, उसमें क्वेश्चंस होंगे, डेली कम से कम दो प्रश्न रहेंगे, उसके साथ साथ उसका फॉर्मेट दिया जाएगा, फिर पीडीएफ के फॉर्मेट में ही हम क्या करेंगे, उसका आंसर का सॉल्यूशन एक मॉडल आंसर के रूप में देंगे, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें इसमें होंगी, ये आपको बेनिफिट मिलेगा और कोशिश की जाएगी कि आपका मेंस का एग्ज़ाम जो हो उसकी अच्छी खासी तैयारी हो जाए, ठीक है। कम से कम चालीस टॉपिक आपको मिलेंगे एस्से के लिए, तो तीन एस्से लिखने होंगे तो आपको वहाँ से कवर हो जाएगा, ठीक है। तो फिलहाल चलिए हम आज के इस वीडियो की शुरुआत करेंगे और देखेंगे पहला प्रश्न। और 67 मेंस की क्लास से जो लोग जुड़े थे उनको ये पता होगा कि कितना नोट्स से कितना सारा कंटेंट उनको मिला था और साथ में प्रैक्टिस से कितना सारा बेनिफिट होता, ठीक है। तो इसलिए आप जो भी इच्छुक हैं आप जुड़ सकते हैं, ठीक है। तो चलिए शुरू करेंगे हम पहला प्रश्न। पहला प्रश्न है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना के लिए उत्तरदायी कारकों का उल्लेख कीजिए। प्रारंभिक राष्ट्रवादियों के प्रति ब्रिटिश नीतियों की चर्चा कीजिए। तो प्रश्न दिया गया, एक तो है कांग्रेस की स्थापना के लिए उत्तरदायी कारक, दूसरा है प्रारंभिक राष्ट्रवादियों के प्रति ब्रिटिश नीतियों की चर्चा। दो प्रकार का प्रश्न है। तो पहले हमें कांग्रेस की स्थापना के लिए उत्तरदायी कारक बताने पड़ेंगे। तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना हुई थी अठारह सौ पचासी में, जिसके प्रमुख उत्तरदायी कारक रहे जैसे लिटन के कारनामे रहे। लिटन के कारनामे क्या क्या रहे हैं? लिटन की घोर प्रतिक्रियावादी नीति ने भारत को फिर से भयंकर विद्रोह के कगार पर लाकर खड़ा कर दिया था। दिल्ली दरबार लगाया था इसने, जहां एक तरफ भारत में अकाल महामारी चल रही थी, वहीं दूसरी ओर दिल्ली में बड़े मतलब बड़े ठाट बाट के साथ, ठीक है, बड़े ठाट के साथ दिल्ली दरबार का आयोजन भी किया गया था, ठीक है। एक तो ये परेशान भारतीय जनता को रही है। दूसरी चीज़, वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट लाया गया था लिटन के द्वारा ही। लिटन द्वारा अठारह सौ अठहत्तर में देशी भाषा के समाचार पत्र का गला घोंटने के लिए कानून पारित किया गया, जिसका विरोध पूरे देश में किया भी गया था। सिविल सर्विसेज में उम्र घटाई थी इन्होंने, तो अठारह सौ सतहत्तर में ही सिविल सर्विसेज में उम्र घटाया गया, इक्कीस से उन्नीस साल कर दिया गया, जिसके चलते इंडियन एसोसिएशन ने सिविल सर्विसेज आंदोलन चलाया था। ठीक है, आर्म्स एक्ट लाया था यही। इस एक्ट के जरिए भारतीयों को अपने घर में साधारण हथियार रखने से मना कर दिया गया था, तो इसका भी विरोध हुआ। इल्बर्ट बिल विवाद भी रहा है इसका कांग्रेस के स्थापना के लिए उत्तरदायी कारक के रूप में। जैसे रिपन के ये कानूनी सलाहकार थे इल्बर्ट द्वारा पेश इस विधेयक का प्रमुख उद्देश्य था भारतीय जिला मजिस्ट्रेटों या सेशन जजों को यूरोपीय अभियुक्तों के मामले पर विचार करने का अधिकार दिया जाना, जिसके खिलाफ यूरोपियों ने European and Anglo Indian Defence Association बनाया था। बाद में क्या होता है कि सरकार जो है ना अंग्रेजी, अंग्रेजों की मांग मानने पर मांग मान जाती है, ठीक है। तो अंग्रेजों की मांग मानने पर भारतीयों को निराशा हुई, जिसके लिए इन्होंने संगठन की आवश्यकता को महसूस किया था, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें रही हैं इसमें उत्तरदायी कारक कांग्रेस के लिए, कांग्रेस के उदय के लिए उत्तरदायी कारक रहे हैं। अब दूसरा जो प्रश्न है वो है प्रारंभिक राष्ट्रवादियों के प्रति ब्रिटिश नीति क्या रही है। तो नीति जो रही उनकी ना, एक तो उपहार वाली, पुरस्कार वाली रही, एक रही दंड की नीति, ध्यान रखना। प्रारंभिक राष्ट्रवादियों के प्रति ब्रिटिशों ने पुरस्कार और दंड की नीति अपनाई थी, जिसमें, जिसे निम्न बिंदुओं के आधार पर देखा जा सकता है। जैसे अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बाद महारानी ने घोषणा किया कि जहां एक ओर भारतीयों के लिए सकारात्मक प्रतीत हो रहे थे, महारानी की घोषणा, जिसमें साम्राज्य विस्तार नीति, विलय नीति को समाप्त कर दिया गया था, वहीं दूसरी ओर सैनिकों की संख्या कम कर दी गई, बांटो राजकरों की नीति अपनाई गई, भारतीय तोपखाना इकाइयों को समाप्त कर दिया गया था। ठीक है, एक पुरस्कार हुआ, दूसरा दंड हो गया। आगे क्या है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना की बात करें तो भाई इसमें जहां एक और भारतीयों को मंच प्रदान किया गया बोलने के लिए, अपना आंदोलन शुरू करने के लिए, भाषणबाजी करने के लिए, अपनी आवाज़ को ऊंचा बुलंद करने के लिए, वहीं दूसरी ओर क्या हुआ, सर सैयद अहमद खान, राजा शिव प्रसाद सिंह को यूनाइटेड इंडियन पैट्रियाटिक एसोसिएशन को भी गठित करने को प्रोत्साहन दिया गया। ठीक है, आगे चलकर सूरत विभाजन का भी दंश झेलना पड़ा भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस को। तो ये एक तो पुरस्कार भी है, दूसरा दंड भी हो गया। ठीक है, उन्नीस सौ नौ का माले मिंटो सुधार देख लेते हैं। तो उन्नीस सौ नौ का माले मिंटो सुधार उदारवादियों के लिए प्रोत्साहन तो था, क्यों? क्योंकि इससे संकेत दिए गए थे कि अगर यह गर्मपंथियों से दूरी बनाए रखेंगे तो और भी सुधार किए जाएंगे। लेकिन जबकि इसका मुख्य मतलब तो ये था कि क्रांतिकारियों को अलग थलग रख देना है। इसी दौरान कई दमन कानून लाए गए, जिसके तहत तिलक पर राजद्रोह का मुकदमा भी चलाया गया और छः साल के लिए उनको जेल भी भेज दिया गया। ठीक है, ये भी हो गया पुरस्कार और दंड का। भारतीय प्रेस अधिनियम उन्नीस सौ दस में लाया गया, इसमें प्रेस गतिविधियों को नियंत्रित किया गया। फिर हालांकि अंग्रेजों, अंग्रेज इस नीति को नरम गरम पंथी समझ नहीं पाए, अंग्रेजों की इस नीति, सॉरी यहाँ पे अंग्रेजों की होगा, अंग्रेजों की इस नीति को नरम और गर्म पंथी समझ नहीं पाए थे और अंग्रेजों ने इसी का लाभ उठाया था। तो ये प्रश्न का आपका पूरा पूरा उत्तर हो गया। चार सौ वर्ड से कम नहीं है, आप ध्यान रखना, ये चार सौ वर्ड है पूरा पूरा, आप गिन लेना एक एक शब्द। ठीक है, चलिए दूसरा प्रश्न क्या था? अठारह सत्तावन से उन्नीस सौ सैंतालीस के मध्य बिहार में पाश्चात्य तकनीकी शिक्षा के विस्तार के क्रम को अनुरेखित कीजिए। तो इसमें क्या अभी पहले हमें ये मतलब यही सारी चीज़ें हमको बतानी है, तो लेकिन थोड़ी भूमिका बनानी पड़ेगी। कैसे कि प्राचीन काल से ही बिहार प्रमुख शिक्षा का केंद्र था, लेकिन समय के साथ इसका अवसान भी होता चला गया। परंतु आधुनिक काल में अंग्रेजों के नेतृत्व में पाश्चात्य शिक्षा के संपर्क ने बिहार की शैक्षिक गतिविधि को एक नया आयाम प्रस्तुत किया, आयाम दिया था। ठीक है, आधुनिक भारत में अंग्रेजी भाषा तथा पाश्चात्य शिक्षा का आरंभ 1833 के 1833 के चार्टर एक्ट के तहत गठित मैकाले पद्धति के लागू होने के साथ हुई थी। विलियम बेंटिक की 1835 1835 की घोषणा ने शिक्षा के लिए मंजूर कोष को सिर्फ अंग्रेजी शिक्षा पर खर्च करने के लिए जोर दिया था। ठीक है, तो ये इतना आपको लिखना पड़ा। फिर बिहार में पाश्चात्य शिक्षा के विकास में अठारह सौ चौवन का वुड्स डिस्पैच, 1917 का सैडलर आयोग, इसने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। इस इन आयोगों की अनुशंसा पर बिहार सहित पूरे भारत में समय समय पर उच्च शिक्षा, विज्ञान प्रौद्योगिकी के लिए आवास आवश्यक संस्थानों की स्थापना की जाती रही। अब बात करें उच्च शिक्षा के क्षेत्र में विकास हुआ तो कैसे हुआ। जनवरी अठारह सौ तिरसठ में पटना कॉलेज की स्थापना हुई, जो आगे चलकर मानविकी विषयों की उच्च शिक्षा में उत्कृष्ट मानक स्थापित किया। इसी कड़ी में अठारह सौ नवासी एटीन एट्टी नाइन में बिहार नेशनल कॉलेज, 1917 में पटना कॉलेज के कला संकाय में स्नातक स्नातकोत्तर विभाग, 1917 में पटना विश्वविद्यालय की स्थापना हुई। विज्ञान के क्षेत्र में विकास देखें तो उन्नीस सौ उन्नीस में विज्ञान संबंधी उच्च शिक्षा के लिए पटना कॉलेज में भौतिकी रसायन शास्त्र विभाग खोले गए और विज्ञान संबंधी उच्च शिक्षा देने के लिए 1928 में एक स्वतंत्र विद्यालय की हैसियत के से पटना साइंस कॉलेज की स्थापना की गई। फिर कृषि क्षेत्र में विकास हुआ है। बिहार में कृषि विकास के लिए पूसा में 1902 में हेनरी फिलिप, जो कि अमेरिकी हैं ये, इनके अनुदान से agriculture research centre and experiment farm की स्थापना हुई, जिसका उद्देश्य था कृषि अनुसंधानों को बढ़ावा देना तथा कृषि क्षेत्र के कृषि क्षेत्र में अधिक का अधिकाधिक वैज्ञानिक यंत्रों को बढ़ावा देना था। फिर स्वास्थ्य चिकित्सा के क्षेत्र में विकास हुआ है तो बिहार वासियों को बेहतर स्वास्थ्य सुविधाएँ उपलब्ध कराने हेतु तथा चिकित्सकों को तैयार करने के उद्देश्य से 1925 में Patna medical college and hospital की स्थापना हुई। साथ ही 1927 में दरभंगा मेडिकल कॉलेज हॉस्पिटल की स्थापना की गई। फिर पशुधन के क्षेत्र में विकास, ऐसे हेडिंग हेडिंग दे के आप लिखेंगे ना बहुत मज़ा आ जाएगा, ठीक है, और नंबर भी आपको बढ़िया अच्छा खासा मिल जाएगा। पशुधन क्षेत्र में विकास क्या है, 1930 में पशुधन विकास तथा पशु चिकित्सा के लिए पटना वेटरनरी कॉलेज की स्थापना की गई। फिर खनिज संसाधन क्षेत्र में विकास हुआ तो खनिज संसाधनों की उपलब्धता को ध्यान में रखते हुए उचित दोहन के लिए 1926 में Indian school of mines Dhanbad की स्थापना हुई और साथ ही तकनीकी तथा अभियांत्रिकी शिक्षा के उत्थान बिंदु के रूप में पटना इंजीनियरिंग कॉलेज की स्थापना की गई।
इसमें अंग्रेजों की ही भूमिका नहीं, अब स्वयंसेवी संस्थाओं की भूमिका की भी भूमिका, जैसे आर्य समाज है, ब्रह्म समाज है, ठीक है। तो आर्य समाज, ब्रह्म समाज और ईसाई मिशनरियों के सहयोग से शिक्षा संस्थाओं की भी स्थापना की गई। आर्य समाज द्वारा दयानंद एंग्लो एंग्लो वैदिक स्कूल, ब्रह्म समाज द्वारा राम मोहन राय सेमिनी सेमिनरी पटना की स्थापना हुई। अठारह सौ बहत्तर में इमदाद अली के द्वारा Bihar scientific society Muzaffarpur, Mohammedan educational society के द्वारा अठारह सौ छियासी में Mohammedan Anglo Arabic school Patna की स्थापना की गई। इस प्रकार से बिहार में प्राचीन शिक्षा को आधुनिक काल में एक नई दिशा प्रदान की गई थी, आपका निष्कर्ष के रूप में हो जाएगा, ठीक है। तो ये हो गया आपका दूसरा प्रश्न कंप्लीट। फिर 1942 का आंदोलन पर निबंध लिखना था और इसे बताना था, आपसे प्रश्न पूछा गया था कि यह एक अनायास अना, अना, अनायास होने वाला आंदोलन था क्या, ऐसा पूछा गया था प्रश्न से। तो भाई 1942 पर निबंध लिखना आपको, कैसे लिखेंगे? गांधी जी के तीन प्रमुख आंदोलनों में से एक था 1942 का आंदोलन, इसे हम कहते हैं अगस्त क्रांति, जिसमें कांग्रेस की कार्यकारिणी की बैठक में अंग्रेजों से भारत छोड़ने तथा काम चलाऊ सरकार बनाने की बात कही गई थी। काम चलाऊ मतलब जो प्रति सरकार है, समानांतर सरकार है, इस सब की बात हुई थी ना, ठीक है। 8 अगस्त उन्नीस सौ बयालीस को ऐतिहासिक ग्वालियर टैंक मैदान में हुई कांग्रेस कार्यकारिणी की बैठक में वर्धा प्रस्ताव की पुष्टि हुई, जिसके बाद ही गांधी जी ने करो या मरो नारे के साथ भारत छोड़ो आंदोलन की शुरुआत कर दी। प्रमुख कारण क्या रहे हैं? तो प्रमुख, प्रमुख कारण है क्रिप्स मिशन की असफलता। पिछले ब्रिटिश दौरों की तरह ही क्रिप्स मिशन से भारतीयों को कुछ हासिल तो नहीं हुआ, जिसके परिणामतः क्या हुआ, आंदोलन एक, एक विकल्प उनके सामने था। दूसरा क्या है, द्वितीय विश्व युद्ध और जापानी आक्रमण का भय था। तो द्वितीय विश्व युद्ध में जापान के मित्र राष्ट्र विरोधी स्वरूप को देखते हुए, क्योंकि जापान दूसरे विश्व युद्ध में मित्र राष्ट्रों का विरोधी था, है ना, तो स्वरूप को देखते हुए भारतीय नेताओं को जापान का भारत पर आक्रमण का भय सताने लग गया था, जिसे अंग्रेजी हुकूमत को समाप्त कर के ही दूर किया जा सकता था, ये भारतीयों को पता हो गया। इसी उद्देश्य के साथ इस आंदोलन की शुरुआत हुई। फिर भारत की आर्थिक स्थिति भी खराब चल रही थी, मुद्रास्फीति थी, खाद्य की कमी से देश जूझ ही रहा था, जिससे चौतरफा निराशा और बदहाली का माहौल बना हुआ था, ठीक है। फिर ब्रिटिश साम्राज्य के प्रति बढ़ता अविश्वास कैसे? द्वितीय विश्व युद्ध में संघर्ष संघर्षरत कमजोर होती ब्रिटिश सेना को देखकर लोगों को बल मिला और यह समझ गए कि इस सरकार को हराना कोई असंभव कार्य नहीं है। अब यहाँ पे थोड़ा हम स्वरूप की बात करें, क्योंकि निबंध लिख रहे हैं ना, तो हर चीज़ हमको लगभग बतानी पड़ेगी, ठीक है। स्वरूप क्या है? 9 अगस्त हुआ, 9 अगस्त की सुबह सुबह क्या हुआ, कांग्रेस सभी नेताओं को गिरफ्तार कर लिया गया ऑपरेशन जीरो आवर के तहत, और जिसके बाद पश्चिम में सतारा और पूर्व में मेदिनीपुर, है ना, बंगाल में प्रति सरकार की स्थापना हो गई। बड़े नेताओं की गिरफ्तारी से आंदोलन क्या हुआ, नेतृत्वहीन हो गया, और जिसके फलस्वरूप उग्र प्रदर्शन, हड़ताल, तोड़फोड़, ये सब भी इन सबने अपना अंजाम देते रहे ये लोग। सरकार की दमनात्मक कार्यवाही के बाद भी भूमिगत आंदोलन ने तीव्रता को पकड़े रखा। इनमें इसमें प्रमुख स्थान गुप्त कांग्रेस रेडियो का संचालन करना था, ठीक है। समानांतर और प्रति सरकार के रूप में बलिया उत्तर प्रदेश, मिदनापुर बंगाल, सतारा में सरकारों का गठन हुआ। और इसमें याद रखना, सरकार जो सतारा की सरकार थी वो सबसे लंबी चलने वाली सरकार थी, ध्यान रखना। महत्व क्या था इसका?
महत्व युवा, कृषक, मजदूर वर्ग, महिलाओं की भूमिका में वृद्धि हुई। अंग्रेजी, दूसरा क्या है पॉइंट, अंग्रेजी राज को फिर से सबक मिला। क्यों? अठारह सौ सत्तावन के बाद ऐसा कोई बहुत बड़ा विद्रोह हुआ था ना, जिसके तुरंत बाद ही वेवेल योजना लाई गई, जिसके तहत वायसराय कार्यकारिणी में प्रधान सेनापति को छोड़ सभी सदस्य के रूप में भारतीयों को शामिल किया गया। ठीक है, अब देखो उसमें प्रश्न पूछा गया था आपसे कि क्या आप ऐसा सोचते हैं कि ये अनावश्यक अनायास वाला आंदोलन था? तो भैया हम ऐसे बोल सकते हैं निष्कर्ष के रूप में कि उपरोक्त तथ्यों का विश्लेषण करने के बाद ये बात साफ हो जाती है कि भारत छोड़ो आंदोलन एक अनाय-, अनायास होने वाला आंदोलन नहीं था। बात खत्म हो जाएगी यहीं पे। ठीक है, तो ये आपका प्रश्न हो जाएगा। फिर यहाँ पे देखिए मौर्यकालीन, मौर्यकालीन कला की प्रमुख विशेषता, देखिए ये सीधा सीधा प्रश्न था, तो ये हमने नहीं लिखा, ठीक है, ये लिख सकते हैं आप आराम से। संथाल विद्रोह पर टिप्पणी करनी थी इन सब पे, तो ये भी नहीं, मौर्यकालीन कला की प्रमुख विशेषता ये चार सौ वर्ड में लिखना था आपको। और ये संथाल विद्रोह टिप्पणी करनी है, चंपारण सत्याग्रह, ये भी आप दोनों लिख सकते हैं। ये रविन्द्रनाथ टैगोर का स्वतंत्रता आंदोलन में योगदान, इस पर भी टिप्पणी करनी थी, तो ये हमने लिख दिया है दो सौ वर्ड में। ठीक है, जैसे एक रोमांटिक कवि, उपन्यासकार, लेखक के रूप में, लेखक के अलावा टैगोर का भारतीय स्वतंत्रता संग्राम में कई राजनीतिक विचारों का योगदान शामिल है। टैगोर ने ब्रिटिश साम्राज्यवाद की निंदा करते हुए भी गांधी और उनके असहयोग आंदोलन को समर्थन नहीं दिए, फिर भी उन्होंने ब्रिटिश शासन को सामाजिक बीमारी के रूप में देखा था। इनका योगदान अतुलनीय है। बंगाल विभाजन के बाद बंगाली आबादी को एकजुट करने के लिए बांग्ला माटी, बांग्ला जोल गीत लिखे, और इसका मतलब क्या था, बंगाल की मिट्टी और बंगाल के जल, तथा राष्ट्रवाद की भावना को प्रज्वलित किया इन्होंने। उन्होंने असहयोग आंदोलन में स्वदेशी आंदोलन तत्व का समर्थन नहीं किया था, लेकिन राष्ट्रवाद के उदाहरणों पर कई व्याख्यान उन्होंने दिए भी थे। राष्ट्रवाद की उनकी आलोचना एक स्वस्थ और समग्र विचारक की थी। वे युवा पीढ़ी के तहत एक वैकल्पिक नेतृत्व की तलाश में थे, फिर भी उग्रवाद से सामंजस्य नहीं बैठा पाए, क्योंकि वे दो चीज़ों को कभी मंजूरी नहीं दिए थे। दो चीज़ें कौन कौन सी थी? तो एक था रोमांटिक दुस्साहसवाद और दूसरा है असहिष्णुता से पैदा हुई हिंसा। इन दोनों को मंजूरी कभी नहीं देते थे। ठीक है, अमृतसर में हिंसक नरसंहार के विरोध में उन्होंने नाइटहुड की उपाधि भी त्याग दी। भाई इनकी स्वतंत्रता का अर्थ था केवल अंग्रेजों से राजनीतिक स्वतंत्रता नहीं थी, बल्कि ये चाहते थे कि स्वयं के प्रति सच्चे और ईमानदार होने की क्षमता भी विकसित हो जाए, तब आप स्वतंत्र हैं सही मायने में। ठीक है, इनके स्वतंत्र होने का मतलब ये था। यह अनिवार्य रूप से सार्वभौमिक मानवतावादी थे जो मानव एकता के सार में विश्वास करते थे। टैगोर का शांति निकेतन उनके सार्वभौमिक सपने का संगम लाने का ही प्रयास था। भारत की राष्ट्रीयता और ब्रिटिश शासन से मुक्ति के लिए इनके दृष्टिकोण का मूल जोर जो था वो जड़ तथा शाखा पर था, जो भारत के समाज में होने वाली असमानताओं को दूर करना था। ठीक है, शांति, सद्भाव, मानव जाति की आध्यात्मिक एकता की टैगोर की वैकल्पिक दृष्टि पहले से कहीं अधिक प्रासंगिक लगती है। ठीक है, भारत के पहले नोबेल पुरस्कार विजेता टैगोर को हमेशा याद किया जाएगा, क्योंकि उनकी काव्य रचना हमारे राष्ट्रगान के रूप में हमारे दिल और आत्मा में गूंजती है और उन्होंने प्रकृतिवाद, मानवतावाद, अंतर्राष्ट्रवाद तथा आदर्शवाद के आदर्शों का समर्थन किया था। तो ये आपका ई वाला प्रश्न हो जाएगा, टिप्पणी आप कर लेंगे। ठीक है, फिर आगे देखेंगे।
आगे तो है ये नहीं प्रश्न है, है ना, वो डी आई वाला तो हम कर ही दिए पहले ही। तो ये हो गया आपका सिक्सटी सेवन का जीएस का फर्स्ट पेपर। अब सेकंड पेपर भी हम कल कर देंगे, ठीक है। तो इस तरीके से ये पूरा पेपर हो जाएगा और आप इसको अच्छे से अपना देख के नोट डाउन करना चाहें नोट डाउन करिए, पीडीएफ इसकी देंगे, ठीक है। और बाकी जो लोग क्लास अटेंड करना चाहते हैं वो जल्द से जल्द अपना जुड़ जाएं और आंसर की प्रैक्टिस वैसे ही स्टार्ट हो चुकी है, आप लोग आंसर प्रैक्टिस करना शुरू कर दें, ठीक है। तो इसी के साथ आज की वीडियो हम समाप्त करेंगे, अगली वीडियो के साथ कल मिलते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद।